नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jtet परीक्षा सितंबर में आयोजित की जाएगी। झारखंड से मैट्रिक इंटर अनिवार्य। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा Jtet नियमावली को विधि एवं वित्त विभाग से स्वीकृति मिल गई है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने संशोधित नियमावली वित्त, विधि एवं कार्मिक विभाग को भेजा था। कार्मिक विभाग से स्वीकृति के बाद इसे कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा। उम्मीद है कि सितंबर में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित की जाएगी। बता दें, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने के लिए अभ्यर्थी का झारखंड से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पास होना अनिवार्य होगा। वहीं आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को इससे छूट दी जाएगी। बता दें, पहले दूसरे राज्य के अभ्यर्थी भी झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होते थे। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा ली जाएगी। राज्य में पिछली पात्रता परीक्षा 2016 में हुई थी। झारखंड में मौसम का मिजाज एक बार फिर बदल सकता है। बता दें, मौसम विभाग के वैज्ञानिकों की माने तो 8 जनवरी से मौसम में बदलाव दिखने की संभावना है। वहीं 9 जनवरी से राज्य के विभिन्न इलाकों में बारिश हो सकती है। इससे ठंड और बढ़ेगी। बताया जा रहा है कि पश्चिमी विक्षोभ राजस्थान से उठे साइक्लोनिक सर्कुलेशन और उत्तर से आ रही हवा के कारण मौसम में बदलाव दिखेगा। बता दें, झारखंड में ठंड से अभी राहत नहीं मिलेगी। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 9 जनवरी से होने वाली बारिश से ठंड बढ़ने का आसार है। मौसम विभाग के अनुसार शनिवार 8 जनवरी को आसमान में बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 9 जनवरी को दोपहर बाद से रांची सहित पलामू, गढ़वा, गुमला, लोहरदगा, सिमडेगा, लातेहार, चतरा, रामगढ़ आदि कई इलाकों में गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट में एक्सपायरी दवा का मामला। होम आइसोलेशन कोरोना संक्रमित मरीज को दी जाने वाली मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट में एक्सपायरी दवा के मामले में रांची जिला प्रशासन द्वारा आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। इस मामले को संज्ञान में लेते हुए रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने त्वरित कार्रवाई करने का आदेश दिया। उपायुक्त ने कहा कि जो भी इसके लिए दोषी है उस पर नियम संगत कार्रवाई की जाएगी। बता दें, रांची सदर अस्पताल प्रबंधन भी अपने स्तर पर कार्रवाई करेगा। मेडिसिन किट में एक्सपायरी दवा के मामले में सदर अस्पताल प्रबंधन द्वारा भी संबंधित पदाधिकारी पर कार्रवाई की जाएगी। गुमला में नक्सलियों ने एक दर्जन गाड़ियों को जलाया। गुमला जिले के बिशुनपुर प्रखंड स्थित कुजाम माइंस में शुक्रवार की रात भाकपा माओवादी ने हमला कर दिया। यहां नक्सलियों ने एक दर्जन गाड़ियों को जला दिया। इसमें हाईवा, पोकलेन, बैगन ड्रिल व ट्रैक्टर हैं। बता दें, कुछ लोगों के साथ मारपीट भी की गई। नक्सलियों की संख्या 50 से अधिक थी। जिस स्थान पर नक्सलियों ने गाड़ियों को जलाया है, वहां से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर कुजाम पुलिस पिकेट है। हालांकि कितनी गाड़ियों को जलाया गया है इसकी आधिकारिक पुष्टि अभी तक नहीं हुई है, लेकिन पुलिस सूत्रों के अनुसार एक दर्जन गाड़ियों को जलाने की सूचना है। बता दें, नक्सल इलाका होने के कारण रात साढ़े दस बजे तक पुलिस घटनास्थल पर नहीं पहुंची थी।
झारखंड में नहीं थम रहा संक्रमण, शुक्रवार को अड़तीस सौ पच्चीस संक्रमित मिले, आठ की मौत। राज्य में कोरोना का संक्रमण थमने का नाम नहीं ले रहा है। बता दें शुक्रवार को यहाँ बासठ हजार आठ सौ बहत्तर लोगों की कोरोना जांच हुई, जिसमें अड़तीस सौ पच्चीस लोग संक्रमित पाए गए हैं। इसमें पंद्रह सौ सैंतालीस संक्रमित सिर्फ रांची से मिले हैं। वहीं पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, देवघर, पश्चिमी सिंहभूम में भी बड़ी संख्या में संक्रमित की पहचान हुई है। बता दें अन्य जिलों में भी नए मरीज मिले हैं। अब राज्य में एक्टिव केस की संख्या सत्रह हजार के आसपास हो गई है। बता दें राज्य में वर्तमान में हो रही जांच में प्रत्येक सौ लोगों में छह लोग संक्रमित मिल रहे हैं। प्रतिदिन मिलने वाले मामलों की संख्या बढ़ने का सिलसिला भी लगातार जारी है। वहीं आठ सौ छियासठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, जिसमें आठ मरीज की मौत भी हुई है। शुक्रवार को झारखंड में मिले मरीज इस प्रकार हैं। शुक्रवार को राज्य में आठ कोरोना मरीज की मौत इलाज के क्रम में हो गई है। इसमें बोकारो के तीन, रांची व पूर्वी सिंहभूम से दो दो तथा सरायकेला के एक मरीज शामिल हैं। बता दें शुक्रवार को रांची में पंद्रह सौ तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम में पाँच सौ तिरानवे, बोकारो में दो सौ सोलह, पश्चिमी सिंहभूम में एक सौ पचहत्तर, देवघर में एक सौ अड़सठ, हजारीबाग में एक सौ तिरपन, खूंटी एक सौ चार, चतरा पंचानवे, धनबाद तिरानवे, रामगढ़ तिरासी, दुमका छिहत्तर, सिमडेगा चौहत्तर, जामताड़ा सत्तर, पलामू सड़सठ, लोहरदगा पचपन, सरायकेला खरसावां पचास, कोडरमा अड़तालीस, गुमला अड़तीस, गोड्डा चौंतीस, लातेहार अट्ठाईस, गढ़वा छब्बीस, गिरिडीह सत्रह, साहेबगंज चौदह और पाकुड़ में पाँच मरीज मिले हैं। एचईसी में छत्तीस दिनों के बाद हड़ताल खत्म, तीनों प्लांट में उत्पादन शुरू। एचईसी में गत दो दिसंबर से चली आ रही कामगारों की हड़ताल शुक्रवार को समाप्त हो गई है। बता दें शुक्रवार को एचईसी प्रबंधन की ओर से उत्पादन निदेशक डॉक्टर राणा एस चक्रवर्ती एवं निदेशक कार्मिक एम के सक्सेना ने स्वयं प्लांटों में जाकर टूल डाउन स्ट्राइक कर रहे मजदूरों से मुलाकात की और उन्हें बकाया वेतन भुगतान के लिए आश्वासन करते हुए उत्पादन शुरू करने का आग्रह किया। बता दें कामगारों के साथ सकारात्मक संवाद स्थापित होने के बाद तीनों प्लांट में काम सुचारू रूप से शुरू हो गया है। प्रबंधन ने कामगारों को आश्वासन किया है कि एक माह के बकाया वेतन का भुगतान 10 जनवरी को हर हाल में कर दिया जाएगा। रांची के छह साल के आंशिक का नाम बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल। रांची के आंशिक सामंत असीम प्रतिभा के धनी हैं। महज छह साल की उम्र में ही उन्होंने अपनी प्रतिभा के दम पर अपना नाम बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 में दर्ज करा लिया है। उनका नाम बुक ऑफ रिकॉर्ड में उनके जानवरों के प्रति प्रेम और लगाव के कारण शामिल हुआ है। बता दें आश्विक ने जानवरों, सरीसृपों और पक्षियों को आंखों में पट्टी बांधकर पहचानने में यह रिकॉर्ड बनाया है। सिर्फ सत्तर सेकेंड में उन्होंने 104 तरह के जानवरों की पहचान की है।
झारखंड में 6 से 18 वर्ष के बच्चों का होगा हाउस होल्ड सर्वे। झारखंड के स्कूली बच्चों की शिशु पंजी अपडेट की जाएगी। इसके लिए सभी घरों का 7 जनवरी से हाउस होल्ड सर्वे शुरू होगा, जिसे 25 जनवरी तक पूरा करना होगा। बता दें 6 से 18 साल के बच्चों का सर्वे होगा। यह सर्वे डहर ऐप के माध्यम से घर घर जाकर किया जाएगा। हाउस होल्ड सर्वे प्राथमिक स्कूलों के शिक्षक करेंगे। स्कूल पोषक क्षेत्र में पढ़ने वाले सभी घरों को शिक्षकों के बीच बांटा जाएगा। जिस शिक्षक के हिस्से में जितने घर मिलेंगे वे उन्हीं घरों जाकर सर्वे करेंगे और डहर ऐप में उसे अपलोड करेंगे। झारखंड में शुक्रवार को कोरोना के अड़तीस सौ पच्चीस नए मरीज मिले हैं, जबकि आठ सौ छियासठ मरीज स्वस्थ हुए हैं और आठ की मौत हुई है। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह हजार दो सौ नौ है। भारत में एक लाख अड़तीस हजार छः सौ छियासी नए केस मिले हैं, जबकि चालीस हजार छः सौ अट्ठासी मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख इकहत्तर हजार दो सौ चौहत्तर हो गई है। झारखंड में मकर संक्रांति की तैयारी, चार दिनों में पंद्रह पॉइंट आठ जीरो लाख लीटर दूध की होगी आपूर्ति। मकर संक्रांति को लेकर डेयरियों ने खास व्यवस्था की है। शहर में अतिरिक्त दूध और दही की आपूर्ति होगी। बता दें 10 जनवरी से 13 जनवरी यानी चार दिनों के दौरान मेधा और सुधा डेयरी दूध और दही की अतिरिक्त आपूर्ति के लिए पूरी तैयारी कर रही है। मकर संक्रांति को लेकर शहर में अतिरिक्त दूध और दही की आपूर्ति 10 जनवरी से ही शुरू हो जाएगी। बता दें चार दिनों में दोनों डेयरियों मिलाकर शहर में पंद्रह पॉइंट आठ जीरो लाख लीटर दूध और छप्पन हजार छः सौ किलो दही की आपूर्ति करेगी। मेधा डेयरी आठ पॉइंट आठ जीरो लाख लीटर दूध और छियासठ सौ किलो दही की सप्लाई करेगी। झारखंड में संपन्न होकर भी राशन कार्ड से उठा रहे हैं राशन तो होगी कार्रवाई। राज्य के गरीबों के लिए सरकार की ओर से राशन कार्ड की व्यवस्था की गई है, लेकिन रांची जिला में कई लोग ऐसे भी हैं जो लाखों का धन क्रय केंद्र पर बेचते हैं और राशन कार्ड बनवा कर मुफ्त में राशन भी उठाते हैं। ऐसे सत्रह लोगों को रांची जिला प्रशासन ने चिन्हित किया है, जिन्होंने धान क्रय केंद्र पर धान बेचकर 18 लाख रुपए तक की राशि प्राप्त की और राशन कार्ड बनवा कर गरीबों का राशन भी उठाया। बता दें राज्य सरकार की ओर से राशन कार्ड के लिए कुछ शर्तें रखी गई है। इसके अनुसार संबंधित व्यक्ति के पास पाँच एकड़ से अधिक सिंचित भूमि नहीं होना भी शामिल है। एक एकड़ में अधिकतम सोलह क्विंटल धान की फसल हो सकती है, वहीं पाँच एकड़ में अधिकतम अस्सी क्विंटल, लेकिन इस राशन कार्डधारियों ने 500 क्विंटल तक धान बेचा है। झारखंड के चतरा और डाल्टनगंज में दौड़ेगी बुलेट ट्रेन, 760 किलोमीटर की होगी हाई स्पीड। गया चतरा और गया डाल्टनगंज रेल लाइन के बाद वाराणसी से हावड़ा तक एक नई रेल लाइन बिछाने की योजना पर रेलवे ने तैयारी शुरू कर दी है।
उधर बिहार झारखंड को जोड़ते हुए एक नई रेल लाइन बिछाकर बुलेट ट्रेन चलाने की योजना को लेकर रेलवे में प्रचार शुरू हो गया है। इससे उम्मीद जगी है कि बिहार झारखंड होकर भी बुलेट ट्रेन रेल पटरी पर दौड़ेगी। बता दें, रेलवे के एक अधिकारी के अनुसार नई रेल लाइन वाराणसी से कोडरमा, गया, धनबाद स्टेशन होते हुए हावड़ा तक बिछाई जाएगी। इस रेल लाइन पर सिर्फ बुलेट ट्रेन चलाई जाएगी। इसके लिए हर स्तर पर तैयारियां शुरू की जाएगी। वाराणसी से हावड़ा के बीच बुलेट ट्रेन चलाने के लिए फिलहाल उच्च स्तरीय बैठक में चर्चा की गई है। बता दें, 760 किलोमीटर के बीच हाई स्पीड रेलवे ट्रैक बनाने पर विचार किया गया है। ओझा गुनी करने वाले भक्तों को गुमला पुलिस ने दी चेतावनी। ओझा गुनी करने वाले भक्तों को गुमला पुलिस ने चेतावनी दी है। बता दें, सिसई थाना क्षेत्र में डायन बिसाई जैसे अंधविश्वास के कारण आए दिन कुछ न कुछ घटना घट रही है। इसे रोकने के लिए सिसई पुलिस ने एक अलग तरह की पहल की है। पुलिस ने प्रखंड के जितने भी ओझा गुनी भक्त का काम करने वाले हैं या ओझामती करने वाले लोगों को थाना बुलाकर उन्हें चेताया गया है कि अंधविश्वास को बेवजह न फैलाए। सभी भक्तों से अपील की गई है कि लोगों की मदद करें, परंतु अंधविश्वास फैलाकर किसी की जान न ले। आईएएस बनने का फ्री में मौका, आज ही करें रजिस्ट्रेशन। आईएएस बनने का सपना हर युवा का होता है। बता दें, आईएएस बनकर देश सेवा करने के लिए युवा कड़ी मेहनत व लगन से यूपीएससी की परीक्षा की तैयारी करते हैं। ऐसे में आईएएस अधिकारियों द्वारा बिहार व झारखंड के चयनित अभ्यर्थियों को एनएससीए के तहत निःशुल्क आईएएस की तैयारी कराई जाएगी। बता दें, एनएससीएस की वेबसाइट पर जाकर अभ्यर्थी अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 10 जनवरी है। अभ्यर्थी एनएससीएस की website N S C S Bihar Jharkhand dot O R G dot in पर 10 जनवरी तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। स्कूल में छुट्टी के बाद शिक्षकों की रुकने की बाध्यता खत्म। राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षण कार्य खत्म होने के एक घंटे बाद तक शिक्षकों के स्कूल में रुकने की बाध्यता को खत्म कर दिया गया है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने गुरुवार को इस संबंध में सूचना जारी कर दी है और पूर्व में दिए गए आदेश को वापस ले लिया। बता दें, शिक्षक संगठनों के विरोध और आग्रह के बाद शिक्षा विभाग ने यह निर्णय लिया है। स्कूलों की छुट्टी होने के बाद अब शिक्षक अपने घर जा सकेंगे। छुट्टी के बाद भी एक घंटे तक स्कूल पर रहने की अब जरूरत नहीं है। गुमला में बढ़ रही स्ट्रॉबेरी की खेती करने वालों किसानों की संख्या। गुमला जिला में स्ट्रॉबेरी की खेती करने वाले किसानों की संख्या साल दर साल बढ़ते ही जा रही है। बता दें, पूर्व में जिले के किसान स्ट्रॉबेरी से अनजान थे। बाद में झारखंड सरकार द्वारा स्ट्रॉबेरी से किसानों की आर्थिक उन्नति एवं उद्यमिता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से जिला उद्यान विभाग गुमला को चार साल पूर्व स्ट्रॉबेरी की खेती की योजना दी गई। इसके बाद से यहाँ के किसान स्ट्रॉबेरी की खेती में इस तरह से जुटे कि पाँच प्रखंडों में किसानों की संख्या चौहत्तर पहुँच गई है। बता दें अठारह उन्नीस में किसानों ने स्ट्रॉबेरी की खेती में रुचि नहीं ली। इसके बाद विभाग ने स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर किसानों को जागरूक करना शुरू किया था। बीजेपी के जन आक्रोश रैली निकालने पर रघुवर दास समेत 200 पर एफआईआर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में चूक को लेकर भाजपा द्वारा जन आक्रोश रैली निकालने पर पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, सांसद विद्युत वरण महतो, जिला अध्यक्ष गुंजन यादव समेत 200 कार्यकर्ताओं के खिलाफ जमशेदपुर के साक्षी थाना में प्राथमिकी दर्ज हुई है। रैली के पहले जिला प्रशासन द्वारा जिला अध्यक्ष गुंजन यादव को नोटिस भेजकर कोविड गाइडलाइन का उल्लंघन करने पर एफआईआर की चेतावनी दी गई थी। बता दें, प्राथमिकी जेएनएसी के सिटी मैनेजर डॉक्टर गुड़िया ने दर्ज कराई है। दर्ज प्राथमिकी में कहा गया है कि गुरुवार की शाम साक्षी गोलचक्कर के पास वो मजिस्ट्रेट के रूप में प्रतिनियुक्त थे। गुरुवार की शाम छह बजे भाजपा के कई नेता और करीब 200 कार्यकर्ता मशाल रैली लेकर आए और नारेबाजी करते हुए गोलचक्कर के पास चले गए। देवघर एयरपोर्ट में बहाली के नाम पर शहर में चिपकाए पोस्टर, फर्जीवाड़ा का प्रयास। देवघर शहर में इन दिनों एयरपोर्ट में भर्ती को लेकर विभिन्न जगहों पर पोस्टर देखने को मिल रहा है। इस पोस्टर के माध्यम से देवघर एयरपोर्ट में भर्ती को लेकर युवाओं को आवेदन देने को कहा जा रहा है, जबकि एयरपोर्ट प्रबंधन ने भर्ती संबंधित विज्ञापन को फर्जी बताते हुए युवाओं को सावधान रहने की बात कही है। जानकारी के मुताबिक एयरपोर्ट बहाली के नाम पर देवघर के बस स्टैंड गेट सहित आर मित्रा स्कूल गेट, मदरसा के पास बजरंगी चौक के समीप राम रतन बख्शी रोड, अन्य कई जगहों पर पोस्टर लगाया गया है। इस विज्ञापन के माध्यम से सीधे इंटरव्यू से एयरपोर्ट में भर्ती के लिए अनपढ़ से ग्रेजुएट तक के लड़के लड़कियों के लिए वेतन तक का जिक्र किया गया है। धान खरीद में फिसड़ा कोडरमा, खरीद पर लगा ब्रेक। कोडरमा में 27 पैक्सों के माध्यम से 15 दिसंबर से शुरू हुई धान खरीद पर ब्रेक लग गया है। दरअसल सभी पैक्स में उपलब्ध गोदाम की क्षमता के अनुसार धान खरीद लिया गया। उसके बाद से इन गोदामों से धान का उठाव नहीं हो पा रहा है। लिहाजा दो तीन पैक्सों को छोड़कर अधिकतर पैक्सों में धान क्रय को रोक दिया गया है। सरकार से कोडरमा जिले को अढ़ाई लाख क्विंटल धान क्रय का लक्ष्य दिया गया था। इसमें से अब तक तैंतालीस हजार दो सौ पैंतीस क्विंटल धान की खरीदी हुई है। हजारीबाग में आमने सामने आए दो गाँव के लोग। हजारीबाग के बरही थाना अंतर्गत करियात पूर्व पंचमाधव सीमा अंतर्गत गंटाही पुल के पास करीब 100 मीटर लंबे सरकारी भूमि पर धनवार गाँव के कुछ लोगों द्वारा अतिक्रमण कर लिया गया। इसके बाद धनवार व पास के दूधपनिया गाँव के ग्रामीण आमने सामने आ गए। देखते ही देखते वहां काफी भीड़ जुट गई। बता दें, दूधपनिया गाँव से पहुँचे ग्रामीणों का कहना था कि धनवार गाँव यहाँ से दूर है, फिर भी वहां के कुछ ग्रामीण जीटी रोड के किनारे मिट्टी डालकर फुटपाथ दुकानदार लगाने के नाम पर सरकारी भूमि पर अतिक्रमण कर रहे हैं।
आंगनबाड़ी संघ सीटू ने सरकार पर लगाया वादा खिलाफी का आरोप, 23-24 फरवरी को हड़ताल। विभिन्न मांगों को लेकर आंगनबाड़ी संघ सीटू ने बुधवार को समाहरणालय पर प्रदर्शन किया। इससे पूर्व परियोजना बालिका उच्च विद्यालय के निकट अंबेडकर पार्क से जुलूस निकाला गया। साथ ही राज्य सरकार पर मजदूर विरोधी नीति अपनाने का आरोप लगाकर 23 व 24 फरवरी को हड़ताल करने का ऐलान किया है। बता दें, प्रदर्शन के दौरान हेमंत सरकार द्वारा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को दस हजार मानदेय देने का वादा पूरा करने, पाँच माह से बकाया पोषाहार राशि का भुगतान करने, कोरोना को देखते हुए आंगनबाड़ी केंद्र बंद करने, गर्भवती धात्री व बच्चों को पोषाहार चालू करने आदि मांगे रखी गई। प्रदर्शन स्थल पर संघ की जिला अध्यक्ष शोभा प्रसाद ने अध्यक्षता की व जिला सचिव वर्षा रानी ने संचालन किया। कर्नाटक में बंधक बनाए गए झारखंड के मजदूर सरकार की मदद से वापस लौटे। बेहतर काम और कमाई के झांसे में आकर कर्नाटक गए गुमला के पांच मजदूर डेढ़ महीने तक वहां बंधक बनकर तकलीफें झेलते रहे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन तक जैसे ही मजदूरों के कर्नाटक के होजपेट में फंसे होने की जानकारी मिली तो प्रशासनिक अमलों में हलचल मच गई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंत्री सत्यानंद भोक्ता को इन मजदूरों की सकुशल घर वापसी सुनिश्चित करने को कहा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हस्तक्षेप और मंत्री सत्यानंद भोक्ता के निर्देश पर माइग्रेट कंट्रोल रूम ने स्थानीय प्रशासन से संपर्क स्थापित कर इन प्रवासी श्रमिकों की वापसी की प्रक्रिया शुरू की। इसके बाद सभी मजदूरों को राज्य सरकार की पहल से शुक्रवार को कर्नाटक से छुड़ाकर रांची लाया गया। सात साल से पत्नी को ठेले पर लेकर भटक रहा बुजुर्ग, सीएम की नजर से जागी किस्मत। झारखंड के बोकारो में एक बुजुर्ग ठेले पर बीमार पत्नी को लेकर इलाज के लिए मदद की गुहार लगाता फिर रहा था। महिला का पैर टूट गया है, जबकि पति के पास इतना पैसा नहीं कि वह उसका इलाज करा सके। बता दें, अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पहल पर महिला को सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट कर बोकारो डीसी को तत्काल इस बुजुर्ग दंपति को मदद पहुंचाने का निर्देश दिया है। बता दें, डीसी के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने बुजुर्ग महिला को उसके घर से लाकर सदर अस्पताल में भर्ती कराया। धनबाद जज मौत मामला में नया मोड़। धनबाद के जज उत्तम आनंद की मौत के मामले में शुक्रवार को सीबीआई ने नया एंगल जोड़ा है। आशंका जताई जा रही है कि मोबाइल लूट की कोशिश में भी जज की हत्या की गई है। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान सीबीआई की ओर से यह जानकारी कोर्ट को दी गई। इस पर कड़ी नाराजगी जताते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने कहा कि सीबीआई की जांच में कुछ भी नया नहीं है। हर बार एक नई दलील लेकर जांच को खींचा जा रहा है। सीबीआई मोबाइल लूट की आशंका जता रही है, जबकि सीसीटीवी फुटेज में लूट की घटना दिखाई नहीं दी है। सीसीटीवी फुटेज से स्पष्ट है कि जज को जानबूझकर मारा गया है। धन्यवाद। झारखंड में लगातार कोरोना के मरीजों में इजाफा हो रहा है। ऐसे में आप कोरोना से बचाव को लेकर कितना सतर्क हैं, अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.